हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड आज के दिन की बात करें, यस थोड़ा सा लेट हो गया वीडियो, पाँच बजे के आसपास ये वीडियो अपलोड यहाँ पे हो चुका है। शेयर मतलब पैसा डबल करने का आसान फॉर्मूला है दोस्तों, ज़रूर इस वीडियो को देख लेना, लिंक ऊपर आई बटन पे मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों अगर हम लोग कल के दिन की बात करें, कल मतलब येस्टरडे की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता ही है हमारे SENSEX में ज़बरदस्त धमाका हुआ था, एक परसेंट के आसपास की तेज़ी। Nifty में भी नियर बाय वन परसेंट के आसपास की तेज़ी, वन सेवेंटी एट पॉइंट की शानदार परफॉर्मेंस तेज़ी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी। एंड ये तब हुआ था जब हम लोग सभी लोगों को पता ही है कि अमेरिकन बाज़ार का जो इंडेक्स है, Dow Jones की बात करें तो वो बिल्कुल फ्लैट था, ठीक है। एंड अगर हम लोग कल के ही दिन की बात करें तो हमारा बाज़ार क्लोज हो जाने के बाद अमेरिकन बाज़ार तो चलता ही है, आप सभी लोगों को पता है। तो अमेरिकन बाज़ार के जो Dow Jones है उसमें हम लोग को एक परसेंट की तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली है। सो आप सभी लोगों को पता है जब जब भी अमेरिकन बाज़ार मुस्कुराता है, हरे निशान में चलता है, तो दुनिया भर के भी बाज़ार में एक पॉजिटिविटी हम लोग को ज़रूर देखने को मिल जाती है। हालांकि मैंने इसके रिलेटेड हर वक्त आप लोगों को ये पॉइंट बताया है कि ये कोई फिक्स रूल नहीं है कि अमेरिकन बाज़ार भी भागा मतलब हमारा भी मार्केट भागेगा ही करके, गारंटी नहीं है। हाँ, बट दस में से अगर आप चेक करोगे तो सात आठ बार ये चीज़ें हम लोग को रिपीट होते हुए देखने को मिल जाती है कि अगर अमेरिकन बाज़ार अच्छा करता है तो हमारी ओपनिंग भी शानदार देखने को मिल जाती है। सो अमेरिकन बाज़ार में कल के दिन अच्छी तेज़ी देखने को मिली एंड उसी के साथ साथ nasdaq में भी हम लोग को दो सवा दो परसेंट की धमाकेदार तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली है। सो, इस चीज़ के चलते हम लोग कह सकते हैं कि कल के दिन, मतलब कल मतलब हम कह सकते हैं कि मंडे के दिन जब बाज़ार यहाँ पे ओपन होगा तो एक बहुत बड़ी उम्मीद की किरण, होप क्रिएट होते हुए देखने को मिल रही है कि हमारे मार्केट में भी शानदार धमाका यहाँ पे हो सकता है। क्योंकि इसके पहले की अगर हम लोग ये तेज़ी की बात करें तो Dow Jones में इतनी तेज़ी यहाँ पे नहीं थी, सिर्फ nasdaq में तेज़ी थी। अभी तो Dow Jones में भी अच्छी तेज़ी आई है एंड nasdaq ने तो और भी गजब की तेज़ी यहाँ पे दिखाई है। तो इसके चलते हमारे बाज़ार में भी मंडे के दिन शायद से अच्छा परफॉर्मेंस हो सकता है। ये एक अच्छी उम्मीद की किरण हम लोग को होप जनरेट होते हुए देखने को मिल रही है। Then दोस्तों अगर हम लोग बात करेंगे तो अमेरिकन बाज़ार, सो अमेरिकन बाज़ार में तीन सौ सवा तीन सौ पॉइंट एक परसेंट की तेज़ी क्यों देखने को मिली है? क्या कोई डेप्ट सीलिंग से रिलेटेड खबर आ गई है? तो दोस्तों हम कह सकते हैं कि देखिए debt ceiling से रिलेटेड अगर कोई ऑफिशियल खबर आएगी ना तो मार्केट में बहुत अच्छी तेज़ी एक्सपेक्ट की जा सकती है, राइट। क्योंकि एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है ना, ट्रेडर लोग उस एक दिन के लिए अच्छा सेलिब्रेट कर सकते हैं, तो चार सौ पॉइंट, पाँच सौ पॉइंट, छः सौ पॉइंट की भी तेज़ी आ सकती है। सो ये तो फिर सिर्फ तीन सौ पॉइंट की तेज़ी है। सो ये तेज़ी किस चीज़ के चलते हुई है? तो आप देख सकते हैं वॉल स्ट्रीट हम लोग को अच्छा भागते हुए देखने को मिला on optimism about debt ceiling. Optimism मतलब उनको लग रहा है कि अभी शायद से ये जो क्राइसिस है ख़त्म हो जाएगा, मतलब मान जाएंगे कि यहाँ पे जो हम लोग को इनके बीच में जो झगड़ा देखने को मिल रहा है।
वहाँ के जो पॉलिटिकल पार्टीज़ होती है, डेमोक्रेट्स की बात करें, रिपब्लिकन्स की बात करें, ठीक है, तो शायद से इनमें हम लोग को बीच का रास्ता निकलते हुए देखने को मिल सकता है। एंड ऑब्वियसली दोस्तों देखिए, अगर निगोशिएशन आपको करना है, किसी को एक को थोड़ा मतलब पीछे आना पड़ेगा, तभी जाके निगोशिएशंस हो पाएंगे। अगर ये मतलब बोलते हैं ना ईगो लेकर बैठ गए, अ, मतलब बोलते हैं ना अड़ियल स्वभाव लेकर बैठ गए, तो फिर दिक्कतें यहाँ पे हो सकती है। बट फिलहाल बाज़ार को क्या लग रहा है, देखिए ऐसी ना कुछ ना कुछ खबरें आती रहती है, इनकी बार बार मीटिंग होती रहती है, सो कुछ ना कुछ रिपोर्ट वो मीटिंग में कोई ना कोई अटेंड करता ही है, तो वो रिपोर्ट के ज़रिए बता देते हैं कि लग रहा है कि अभी कुछ पॉजिटिव टॉक हो रहे हैं। एंड इसी चीज़ के चलते देखिए ये शब्द बार बार आते रहेगा कि होप कि शायद से डेप्ट सीलिंग इंक्रीज होने से रिलेटेड कुछ पॉजिटिव खबर यहाँ पे आ सकती है करके। सो जैसे ही इस प्रकार की खबरें सामने आ जाती है तो अमेरिकन बाज़ार में थोड़ा सा खुशी का माहौल यहाँ पे निकल आता है। अगर कल यही खबरें अगर निकल कर आ गई कि आ, नहीं मान रहे, दोनों के दोनों अभी भी अड़ियल स्वभाव लेकर बैठे हुए, तो यही गिरने के लिए भी ज़्यादा टाइम नहीं लेगा। ऑलरेडी हम लोगों ने विटनेस किया था अभी हाल ही में ही कि कितना ज़बरदस्त अमेरिकन बाज़ार में हम लोग को वॉलेटिलिटी देखने को मिली थी। सो ये इसी उम्मीद के चलते अमेरिकन बाजार चलते हुए देखने को मिल रहा है। एंड अभी फिलहाल की जो उम्मीद आ रही है वो अच्छी आते हुए देखने को मिल रही है। रिपोर्ट के जरिए खबर सामने आ रही है कि शायद से कुछ पॉजिटिव टॉक होते हुए देखने को मिल रहे हैं, शायद से इन दोनों के बीच में कुछ समझौता हो जाए एंड debt ceiling इंक्रीज यहाँ पे हो जाए। तो ये जो टेम्पररी बेसिस का प्रॉब्लम है, टेम्पररी इसीलिए कह रहा हूँ क्योंकि हर किसी को पता है कि आज नहीं तो कल जाकर ये किसी को तो पीछे हटना ही पड़ेगा, बट कब तक ये ड्रामा चलता रहेगा उस हिसाब से ट्रेडिंग यहाँ पे चलती रहेगी। तो इसी चीज़ के चलते ये सारी चीज़ें यहाँ पे चल रही है। सो एक जून तक का टाइम बताया गया था, बट बाद में गोल्डमैन सैक्स ने यहाँ पे बता दिया कि इनके पास तो वैसे तो आठ जून तक पैसा है। सो शायद से आठ जून तक भी ये शायद से चीज़ें यहाँ पे स्ट्रेच आउट भी हो सकती है। एंड प्लस उसी के साथ साथ ये भी बताया गया था कि इसी हफ्ते के आखिरी दिन तक शायद से कुछ रास्ता निकल ले करके, तो वो भी देखने वाली बात है कि कोई रास्ता निकलता है भी या नहीं करके। एंड अगर निकल जाता है तो ऑब्वियसली हमारे बाज़ार के लिए भी अच्छी बात यहाँ पे होगी, क्योंकि ये मैं कल के वीडियो में भी आप लोगों को बोल चुका था कि इंटरनली हमारे बाज़ार में अभी ऐसा कोई बड़ा इशू नहीं है। हाँ, अगर आपको इशू पकड़ना ही है कोई तो, तो वो एक जो इशू था ना बैंकिंग वाला कि एनपीए के जो रूल्स अभी बदलने वाले हैं, प्रोविजनिंग के रूल्स, ठीक है, कि आपको एस्टिमेशंस के हिसाब से रिकॉग्निशन करना पड़ेगा एनपीए एंड प्रोविजन, राइट। तो वो थर्टी जून तक का टाइम यहाँ पे दिया गया था, राइट। वो एक मुद्दा बाद में आपको पता है मार्केट को कोई ना कोई कारण चाहिए होता है, उसी चीज़ के चलते ट्रेडिंग चलती रहती है। सो उस मुद्दे को बाद में शायद से थोड़ा सा उछाला जा सकता है। बट फिलहाल अगर देखा गया तो पूरा जो कैमरा है वो अमेरिकन बाजार के ऊपर लगा हुआ है कि वो डेप्ट सीलिंग से रिलेटेड क्या करते हैं। एक बार डेप्ट सीलिंग हट गया फिर वापस वो इन्फ्लेशन का गाना बजना शुरू हो जाएगा। सो तब तक के लिए अगर हम लोग बात करें तो इंडियन मार्केट हम कह सकते हैं जो फ्राइडे के दिन का परफॉर्मेंस अमेरिकन बाजार में देखने को मिल रहा है, डेफिनेटली उस चीज़ के चलते इंडियन मार्केट में एक और उम्मीद यहाँ पे क्रिएट हो सकती है कि शायद से मंडे के दिन भी हम अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे ज़रूर दे सके। क्योंकि हम हमारे इंटरनली रीजंस की बात करें तो एक मुद्दा था adani से रिलेटेड, वो तो 50% थोड़ा बहुत कम होते हुए देखने को मिला है, जिसके चलते बैंक Nifty में एक राहत देखने को मिली। बैंक Nifty भी बिल्कुल टॉप लेवल पे आते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। प्लस उसी के साथ साथ nasdaq इतना अच्छा किया तो Nifty IT अच्छा करते हुए देखने को मिला है। Nifty IT तो आपको पता ही है आज भी बहुत सारे स्टॉक्स 20 परसेंट, तीस परसेंट, चालीस परसेंट डिस्काउंट के ऊपर अवेलेबल है। मल्टीपल में वीडियोस बना के थक चुका हूँ। बहुत सारे लोग पूछते भी है सर क्या आईटी स्टॉक्स खरीदे? मैं आपको बोल चुका हूँ एक्सटर्नल इशू के चलते अगर आप खरीद कर लंबी अवधि के लिए रहते हो ईजिली पैसा बन जाएगा। इससे बढ़िया और क्या गोल्डन अपॉर्चुनिटी, मतलब 20-25 वीडियो मिल जाएंगे आपको, राइट। प्रॉब्लम क्या होता है कि हम लोग बॉटम पकड़ने की कोशिश करते हैं कि अगर मैं बाय कर लेता हूँ वहाँ से और गिर गया तो और गिर गया तो और खरीद लेना, अगर है आपके पास कैपेसिटी तो, नहीं है तो होल्ड कर लेना। आपका नज़रिया लंबा होना चाहिए। पीरियड ऑफ होल्डिंग आप जितना स्ट्रेच करोगे ना उतना आपके जीतने के चांसेस बढ़ जाते हैं, और पीरियड ऑफ होल्डिंग आप जितना नैरो करते जाओगे, छोटा छोटा करते जाओगे, दैट्स इट. आप अच्छे शेयर्स भी खरीद लो तो भी आपको नुकसान हो सकता है। सो, ये एक बहुत ही पॉजिटिव माहौल देखने को मिल रहा है कि आईटी सेक्टर ऑलरेडी बहुत सारे नीचे स्टॉक्स देखने को मिल रहे हैं एंड nasdaq इतना अच्छा किया, एंड अगर आईटी सेक्टर में अच्छी तेज़ी अगर आ जाती है तो और भी हम लोग को अच्छा खासा परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है। एंड जैसे कि कल के दिन मैंने आपको बताया था कि बैंक nifty मतलब अल्टीमेटली फाइनेंशियल सर्विसेज 38% कंट्रीब्यूट करता है nifty 50 के वेटेज में। देन आईटी सेक्टर की भी बात करें तो लगभग 18-20% के आसपास का वेटेज है, मतलब इन दोनों सेक्टर का जो वेट है वो 50% से ज़्यादा है। एंड अगर ये दोनों सेक्टर अच्छा करेंगे, जिसमें से आईटी में एक उम्मीद की किरण तो ऑलरेडी आ चुकी है कि nasdaq इतना अच्छा करेगा तो हमारे आईटी ने थोड़ा बहुत तो अच्छा यहाँ पे करना चाहिए। तो इस चीज़ के चलते हम कह सकते हैं जो हमारा ओवरऑल बाज़ार है वो मंडे के दिन शायद से थोड़ा और अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे सकता है। एंड अगर इसमें जो फ्राइडे के दिन हुआ था, कौन सी चीज़, reliance भी अगर जुड़ जाता है इस रैली में, जो कि फ्राइडे के दिन तो इसने 3% की तेज़ी दिखाई थी। reliance इतना यूजुअली भागता नहीं है, बहुत ही रेयरली हम लोग को ये चीज़ें देखने को मिल जाती है। सो अगर reliance भी अगर अपना सपोर्ट यहाँ पे प्रोवाइड कर ही देता है मंडे के दिन तो और भी अच्छा रहेगा, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा वेटेज nifty 50 का देता है। प्लस उसी के साथ साथ जो थर्ड नंबर का सेक्टर आ जाता है फाइनेंशियल सर्विसेज आईटी, उसके बाद यही ऑयल गैस फ्यूल वाला सेक्टर आ जाता है, तो उसका भी लीडर reliance ही देखने को मिल जाता है। तो वो एंटायर सभी मार्केट को क्या कर सकता है, इसका रिजल्ट के चलते बाजार को ऊपर लेके यहाँ पे जा सकता है। सो आशा करता हूँ दोस्तों ये एक छोटा सा अपडेट वाला वीडियो था। बहुत सारे लोगों ने रिक्वेस्ट भी की थी सर अमेरिकन बाजार में बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही है। कल के दिन ही बहुत सारे लोग रिक्वेस्ट करते वीडियो बना, बट आपको पता ही है कि लेट नाइट मार्केट है, share market है, एक एक मिनट इंपॉर्टेंट होता है। एक मिनट भी क्या मैं बोल रहा हूँ, एक एक सेकेंड इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। तो इन चीज़ों के चलते आपको पता ही है कि पिक्चर चेंज होने के लिए ज़्यादा टाइम यहाँ पे नहीं लगता है। सो डेफिनेटली अगर समंदर शांत रहा, समंदर शांत रहा मतलब क्या कि अभी का जो माहौल है उसमें अगर कोई एडिशनल अगर नेगेटिव पॉइंट अगर नहीं आया, आपको पता है बाजार है, दुनिया भर में क्या-क्या चीज़ें चलती रहती है। सो अगर बिल्कुल न्यूट्रल रही सारी चीज़ें, जैसा चल रहा था फ्राइडे के दिन वैसा ही चलता रहा, तो डेफिनेटली आप मंडे के दिन हमारे बाजार की भी ओपनिंग अच्छी एक्सपेक्ट कर सकते हो, ठीक है। एंड उसके बाद देखना पड़ेगा कि क्या और एडिशनल खबर निकल कर आ जाती है करके, क्या निगोशिएशंस बन रहे नहीं बन रहे, या फिर और स्ट्रेच आउट होगा, उसके हिसाब से बाजार हम लोग को आगे वर्क करते हुए देखने को जरूर मिलेगा। बट सबसे खास बात जो nasdaq ने परफॉर्मेंस दिखाया है वो बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस दिखाया है। एंड इसके चलते जो आईटी सेक्टर हम लोग को मतलब बहुत बड़े डिस्काउंट के ऊपर शेयर्स नीचे देखने को मिल रहे हैं, उनमें फटाफट बाइंग होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है। एंड इसके चलते हमारे मार्केट को भी एक अच्छा खासा बूस्ट यहाँ पे मिल सकता है। सो देख लेते हैं कि यहाँ पे मंडे के दिन बाजार में क्या होता है करके। बट फिलहाल जो एक माहौल बना है अमेरिकन बाजार में, थोड़ा सा पॉजिटिव बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको मेरे साइड से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। आपको सिर्फ एक काम करना है, आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, ये प्रॉपरली मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन करना है। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे लेक्चर्स मेरे साइड से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को थोड़ा सा मतलब जो बेसिक्स है उसको आसान भाषा से यहाँ पे सीख सको। सो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।